जंगल की गहराई में एक ऊंचे पेड़ पर कई छोटे छोटे घर बने हुए थे। ये घर लकड़ी और पत्तियों से बने थे और रंग बिरंगे फूलों से सजे हुए थे। दरअसल ये परियों के घर थे। हर सुबह परियां अपने खूबसूरत पंख फैलाकर पेड़ से नीचे उतरतीं। वे जंगल में फूलों से मीठा रस पीतीं, तितलियों के साथ खेलतीं और पेड़ों पर चढ़कर धूप सेंकती। शाम ढलने पर परियां फिर से अपने पेड़ के घरों में लौट आतीं। वहां वे जुगनू की रोशनी में कहानियां सुनाती, गाना गाती और खिलखिलाकर हंसती। एक परी का नाम चंचल थी। उसके सुनहरे बाल थे और चमकीले पीले पंख। चंचल को पेड़ पर रहना बहुत पसंद था। पेड़ की ऊंची टहनियां उसका झूला बन जाती और हवा के झोंकों में वह झूमती रहती। रात को सोने से पहले चंचल आसमान के तारों को निहारती और पेड़ की पत्तियों की सरसराहट सुनती। पेड़ का घर चंचल के लिए सबसे सुरक्षित और खुशहाल जगह था, जहां वह अपनी परी सहेलियों के साथ मस्ती करती रहती थी।